Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज हम बात करेंगे Noise Pollution के बारे में। Noise pollution की वजह से कितना हार्म हो रहा था इन्वायरमेंट पे हो रहा है, उसके बारे में बात करेंगे। कुछ रूल्स बनाए गए थे 2000 में, जिसके, जिसको देखते हुए कि Noise Pollution से कितने इफेक्ट हो रहा है इन्वायरमेंट, इसके कारण ये रूल्स बनाए गए। इन रूल में क्या-क्या बात की गई कि हम Noise Pollution से कैसे बचें, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगी। साथ ही देखिए, जो भी इन्वायरमेंट है ये सारे लीगल कंप्लाइंसेस में रहता है कि अगर आपका कोई भी वर्क प्लेस है तो वहाँ पे आपको पूरा ध्यान रखना होगा noise pollution, air pollution, water pollution, इन सब का। तो 2000 जो रूल, 2000 में जो रूल बनाए गए हैं तो उसमें यही बताया गया है कि आप कैसे प्रिवेंशंस ले सकते हैं Noise Pollution के रिगार्डिंग, Noise Pollution के लिए, ठीक है। तो इन्हीं के बारे में मैं आपको बताने वाली हूँ, ठीक है। तो Noise Pollution का मतलब ऐसे इतना Noise Pollution मतलब इतना साउंड आना किसी भी चीज़ से जो एटमॉस्फेयर को हार्म करे, ठीक है। साउंड लेवल जो है वो इतना इंक्रीज़ हो चुका है, अब उसका लेवल इतना इंक्रीज़ हो चुका है, 90 dB उसका जो लेवल है वो इंक्रीज़ हो चुका है, जिसकी वजह से क्या हो सकता है कि हमेशा के लिए कोई भी बहरा हो सकता है। और रिसर्च में ये भी देखा गया है कि noise level जो ऐसा ही रहा, Noise Pollution ऐसा ही रहा, तो हो सकता है फ्यूचर जनरेशन जो है वो बॉर्न होने से, बॉर्न जब हो तो पहले से ही डीफ और डम हो सकती है, ठीक है। तो इसलिए ये रूल्स निकाले गए कि हमें Noise Pollution जो है उस पर ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर हमें अपनी फ्यूचर ठीक से रखना है तो, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है एटमॉस्फेयर के ऊपर, अपने इन्वायरमेंट के ऊपर, इसलिए ये एक्ट बनाए गए इसमें 2000 में। तो वो एक्ट के अंदर क्या-क्या बताया गया था ये मैं आपको बताती हूँ। तो देखिए, Noise Pollution rules में ये कहा गया कि जितने भी noise levels हैं पब्लिक प्लेस पे, जैसे कि मान लीजिए वो इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ हो रही हैं, कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ अगर हो रही हैं, जनरेटर सेट्स हो रहे हैं, लाउड स्पीकर हो रहे हैं, म्यूज़िक सिस्टम्स हो रहे हैं, व्हीकलर्स हॉर्न हो रहे हैं, या अदर कोई भी मैकेनिकल डिवाइस हैं जिनकी वजह से साउंड जो है वो ज़्यादा रिलीज़ हो रहा है और एटमॉस्फेयर को इफ़ेक्ट कर रहा है, तो हमें उस पर क्या है कुछ मेंटेन, मेंटेन करना होगा, कुछ मेंटेनेंस करना होगा, जिसकी वजह से इतना noise जो है वो इंक्रीज़ ना हो और हमारा जो air quality standard है उसको मेंटेन करके रखे एज अ Noise Pollution जो भी है उसका Noise Pollution मेंटेन करके रखे, ठीक है। तो इस रूल में ये कहा गया कि आपका कोई भी वर्क हो पर आपको उसका जो noise है वो कैसे कंट्रोल में लाना है वो आपको बताया जाएगा। लीगल कंप्लाइंसेस में लिखा जाता है कि आपके कोई भी, उम, इंडस्ट्रियल अगर है, आपकी इंडस्ट्रीज़ हैं, इंडस्ट्रियल एरिया है, तो कोई भी मशीन है तो वहाँ पे आपको साइलेंसर्स जो हैं उस मशीन में पुट करने होंगे। आजकल तो जनरेटर्स भी आपने देखे होंगे, अभी ऐसे आ गए हैं कि जिनका कोई noise नहीं होता है। तो ये सारे रूल्स इसीलिए निकाले गए थे कि आने वाला जो जनरेशन है उसे हार्म ना हो इससे, ठीक है। तो यही इसका एम्बिशन था कि जो एयर क्वालिटी स्टैंडर्ड है वो अच्छा रहे, Noise pollution जो है वो इतना ना हो कि एक जगह से दूसरी जगह noise जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ता जाए और उसकी वजह से हमारी फ्यूचर जनरेशन को हार्म हो, ठीक है। उसके बाद सेक्शन सिक्स में लिखा गया है कि कोई भी साइलेंस जोन एरिया है और वहाँ पे कोई भी टाइप का noise आ रहा है तो उनको अंडर पेनल्टी देनी होगी, उनको पेनल्टी पे करनी होगी अगर वो ऐसी चीज़ें कर रहे हैं तो। लाउड स्पीकर्स बजा रहे हैं, एम्पलीफायर बजा रहे हैं, कोई भी म्यूज़िक बजा रहे हैं, ठीक है, ड्रम्स बजा रहे हैं, वो बीट कर रहे हैं ड्रम्स, ठीक है, कोई भी ऐसी म्यूज़िकल चीज़ें या इंस्ट्रूमेंट वो परफॉर्म कर रहे हैं, परफॉर्मेंस कर, कर रहे हैं, उन चीज़ों को बजा रहे हैं अगर, ठीक है, तो क्या होगा, उनको पेनल्टी पे करनी होगी अगर वो Noise pollution कर रहे हैं तो, ठीक है। तो ये सेक्शन सिक्स में लिखा गया था कि अगर कोई भी चीज़ ऐसी हो रही है किसी भी साइलेंस जोन या एरिया पे जो शोर कर रहे हैं, उनको पेनल्टी पे करनी पड़ सकती है, ठीक है। तो इससे क्या है, लोगों को ये रहेगा कि नहीं अगर हम ये चीज़ करेंगे तो ऐसा हमें करना होगा, उसके लिए पनिशमेंट एज अ पनिशमेंट ये रखा गया है सेक्शन सिक्स के अकॉर्डिंग। अब देखिए इसमें ये बताया गया सेक्शन एट में कि अगर कोई भी चीज़ आपको यूज़ करनी है, मान लीजिए आपका इंडस्ट्रियल एरिया है, ठीक है, इंडस्ट्री आपकी या वर्क प्लेस है, अब वहाँ पे कोई भी चीज़ है जो ज़रूरी है आपको यूज़ में लेना, तो वहाँ का जो भी इंचार्ज होगा, जो भी ऑफिसर होगा, वो आपके यहाँ चेक करेगा पूरा कि हाँ यहाँ से इतना noise अगर निकल रहा है तो वो उसके लिए जो भी सॉल्यूशन देगा कि आप इस तरीके से उस noise को रोक सकते हैं। उसके बाद अगर वो एग्री करता है कि ये जो चीज़ें आप यूज़ कर रहे हैं ये वैसे तो ये ठीक नहीं है, मतलब डिस्टर्बेंस उससे हो रहा है, कुछ भी noise को, Noise pollution जो है वो उसके कारण हो रहा है, तो आपको क्या है उसकी डॉक्यूमेंटेशन तैयार करनी होगी और जो भी आप यूज़ करना चाहते हैं, जो भी अप्लाइन एप्लीकेशंस यूज़ करना चाहते हैं, अप्लायंसेस यूज़ करना चाहते हैं या कोई भी इंस्ट्रूमेंट यूज़ करना चाहते हैं, कोई मशीनरी यूज़ करना चाहते हैं, तो उसके बाद आप कर सकते हैं। पर ऐसा ना हो कि वो किसी को डिस्टर्बेंस क्रिएट कर रही हो, noise क्रिएट कर रही हो, जिसकी वजह से Noise pollution हो और एटमॉस्फेयर पे इफ़ेक्ट पड़े। तो ये सारी चीज़ें उसमें देखी जाएंगी, उसके बाद ही आपको ये परमिशन मिली जाएगी जो भी आपकी अथॉरिटी है वहाँ की, ऑफिसर है या इंचार्ज है उनके थ्रू, ठीक है। तो पहले पूरा चेक होता है कि यहाँ से इस टाइप का noise आ रहा है, उसको रिजॉल्यूशन दिया जाता है कि इस तरीके से आप इसको कम कर सकते हैं। उसके बाद फिर आपको वहाँ से परमिशन मिलती है और आप उसको मेंटेनेंस करवा सकते हैं, उसके बाद आप वर्क कर सकते हैं।
ठीक है, और कैसे आप कंट्रोल कर सकते हैं Noise pollution? चलिए ठीक है, आपने परमिशंस वगैरह ले ली हैं, आपने सारी चीज़ें मेंटेन कर ली हैं, ऐसी छोटी छोटी चीज़ें भी आप करके कैसे Noise pollution जो है वो बचा सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो आप अपनी लुब्रिकेशन कर सकते हैं मशीन्स का, जैसे कि कोई मशीन है उसमें आप ऑयलिंग कर सकते हैं टाइम टू टाइम, जिसकी वजह से वो ज़्यादा Noise ना करे, ठीक है। कोई मशीन का पार्ट लूज़ हो गया, कभी कभी क्या होता है कोई जो नट्स हैं उसके लूज़ हो जाते हैं तो उसकी वजह से भी Noise आना शुरू हो जाता है, तो वो आपको फिक्स कर देनी है, टाइटनिंग कर देनी है उनकी, ठीक है। उसके बाद आपको अगर कोई ऐसी मशीन है जो ज़्यादा शोर कर रही है उसे कवर्ड कर सकते हैं, ठीक है। कंस्ट्रक्शन अगर आप करवा रहे हैं, कंस्ट्रक्शन साइट चल रही है तो Noise बैरियर्स आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। साउंड प्रूफ बिल्डिंग्स आप बना सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप छोटी छोटी चीज़ें करके भी कर सकते हैं इसको ठीक, ठीक है। जैसे कि अभी आप घर में हैं तो आप कम Noise वाले एयर कंडीशनर्स अब तो ऐसे आने लगे हैं जो Noise ही नहीं करते हैं, ठीक है। वैक्यूम क्लीनर्स आप ले रहे हैं तो ऐसी कोशिश कीजिए अच्छी क्वालिटी का हो, उसमें Noise ना हो ज़्यादा, ठीक है। उसके अलावा आप जैसे कि मान लीजिए रोड पर चल रहे हैं तो हॉर्न्स जो है वो बेवजह नहीं बजाइए, इमरजेंसी हो तो आप ही बजा सकते हो, उसको ज़्यादा बार बार उसका यूज़ नहीं करना है, ठीक है। जो भी व्हीकल है उसके इंजन्स हैं वो गुड कंडीशन में होने चाहिए, जिसकी वजह से वो ज़्यादा शोर ना करें, ठीक है। तो ऐसी छोटी छोटी चीज़ें करके भी आप Noise pollution को कंट्रोल कर सकते हैं। तो इस तरीके से जैसे कि ये सारी चीज़ें फॉलो करके आप अगर अपनी चीज़ें बचा सकते हैं, अपना एटमॉस्फेयर बचा सकते हैं, एनवायरनमेंट बचा सकते हैं, तो अच्छा ही होगा ना कि Noise pollution नहीं होगा इतना, तो जो हमारी फ्यूचर जनरेशन है उस पर भी इफ़ेक्ट नहीं पड़ेगा। जैसे कि इस रिसर्च के अकॉर्डिंग बताया गया था कि अगर ऐसे ही Noise रहा, मेंटेन रहा, Noise pollution ऐसा ही रहा तो हो सकता है फ्यूचर जनरेशन जो है वो डीफ और डम हो सकती है। तो इस वजह से ये कुछ रूल्स निकाले गए और इस पर ध्यान दिया गया। उसके बाद अभी तो ये कंट्रोल में है, क्योंकि आजकल ऐसी चीज़ें आ रही हैं जो ज़्यादा नॉइज़ी नहीं होती हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं बहुत सारी चीज़ें, ऐसे पहले के जनरेटर्स जो रहते थे वो कितना शोर करते थे, जो डीजीज़ रहते थे वो इतना शोर करते थे, पर अब ऐसा नहीं है। तो ऐसे इम्प्लीमेंट हो रहा है, आगे भी होगा, पर कुछ ऐसी छोटी चीज़ें हैं जो हम भी अगर यूज़ करें, अपनी लाइफ में करें, तो Noise pollution हम भी कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये था आज Noise pollution के ऊपर। So thank you.